नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल civil execution में। यहाँ दोस्तों आज के बारे में बहुत ज़्यादा साइट पे क्या प्रॉब्लम क्या आती है कि जब आप कॉलम की कास्टिंग करने जाते हैं, जब बहुत ज़्यादा हाइट की कॉलम होती है, जैसे मल्टीपल लिफ्ट्स हो गए या फिर सिंगल लिफ्ट में जब बहुत ज़्यादा हाइट की कॉलम होती है, तो प्रॉब्लम क्या आती है कि कहीं-कहीं आपके पास बल्ज हो जाती है, कॉलम बल्ज हो जाता है या फिर शटरिंग आपकी बल्ज हो जाती है। अब रीजन क्या रहते हैं इसके? रीजन ये रहते हैं दोस्तों कि जब भी आप कॉलम की शटरिंग लगाते हैं, जैसे इस पिक में देख सकते हैं कि कितना सीधा कॉलम किया हुआ है और बिल्कुल स्ट्रेट गई है। यदि आप इस कॉलम के भली भांति प्रेशर को नहीं जानते या फिर आप शटरिंग पे कितना लोड आ रहा है ये नहीं जानते, या फिर आपको बैटन कितनी स्पेसिंग पे रखनी है ये नहीं जानते, या सपोर्ट आपको कितनी डिस्टेंस पे रखना है, कैसे सपोर्टिंग करनी है ये नहीं पता आपको, तो निश्चित है कि कॉलम आपकी फेल्योर हो जाती है। बहुत जगह पे ऐसा देखा गया है कि कॉलम की कास्टिंग के समय पता चले आपने कंक्रीट तो भर दिया, कंक्रीट भरने के बाद जैसे ही वहां से मिस्त्री हटा या फिर कोई लेबर हटा, अचानक शटरिंग फट जाती है और कंक्रीट पूरा बाहर चला जाता है। अब इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है कि पहले कॉलम की डिजाइन करनी है। मीन्स कॉलम का छोटा मोटा जब कॉलम होता है, जैसे छोटे पेडेस्टल्स हो गए या फिर बिल्डिंग का छोटा मीन्स लगभग नाइन इंच बाई नाइन इंच कह सकते हैं, या ढाई सौ बाई ढाई सौ का, तीन सौ बाई तीन सौ का कॉलम होता है, तो ज़्यादा कोई फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन वही कॉलम की विड्थ यदि बढ़ जाती है, एक मीटर से अबव चली जाती है, कहीं दो मीटर, तीन मीटर, चार मीटर के भी कॉलम किए गए हैं, तो उनके लिए प्रॉपर आपको डिजाइन प्रोसीडर बनाना पड़ता है कि कैसे आप कितनी स्पेसिंग पे बैटन रखेंगे, कौन सी प्लाई यूज करेंगे। अब आपके मन में सवाल आएगा कि आखिर प्रेशर कैलकुलेट करें तो कैसे करें, इसलिए design calculation of shuttering and support for column, यहाँ पे आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं कि कैसे ऑलरेडी किया हुआ है, स्लैब की बन चुकी है, बीम का बन चुका है, साथ साथ वॉल की भी डिजाइन मैंने शेयर कर दी है, वो भी प्लाई की, मीन्स वुडन प्लाई यदि आप यूज कर रहे हैं तो उसका डिजाइन दिया हुआ है। एमएस प्लेट के लिए मैंने स्लैब की डिजाइन बनाई हुई है, बाकी जो नेक्स्ट फर्दर सीरीज आएंगी वो एमएस प्लेट के लिए भी बनाऊंगा कि जब आप स्टील प्लेट यूज करेंगे तो कैसे डिजाइन करनी है। अब सबसे पहली बात आते हैं कि जो नए हैं उनके लिए मैं बता देना चाहता हूं कि जो भी स्टैंडर्ड्स हैं या फिर जो मेजरमेंट कैलकुलेटेड कंसिडरेशंस हैं वो सारा आईएस कोड से है। आईएस कोड आठ सौ उन्नीस सौ चौरासी, आठ आठ तीन उन्नीस सौ चौरानवे, ये आपको देखना है। क्लॉजेज मैंने ऑलरेडी दे रखे हैं। अब ये विशेष के लिए मैं आपको बताना चाहूंगा कि आप प्लेलिस्ट में जरूर जाके देख सकते हैं कि कैसे कंसिडरेशन ली रखी है, ये सारा डाटा कैसे लिया हुआ है, कहां से, ये सारा मैंने बताया हुआ है। अब देखिए सबसे बड़ी बात क्या आती है दोस्तों कि कॉलम पे जो प्रेशर आता है उसके दो फॉर्मूले यहाँ पे दे रखे हैं। अब दो फॉर्मूले, ये सी I R I के construction industry research and information association, और ये रिपोर्ट 108 नंबर है रिपोर्ट का, जो कि ये फॉर्मूला कैलकुलेट किया गया है और इस तरह से ये फॉर्मूले यूज किए जाएंगे जब आप कॉलम के प्रेशर को कैलकुलेट करेंगे। तो दूसरा फॉर्मूला कब यूज करना है ये भी मैं कंडीशन आपको बताने वाला हूं। तो यहां देख सकते हैं आप कि C one under root R की वैल्यू जो है ये कैपिटल एच से बड़ी हो। अब C1 क्या है, ये कोफिशिएंट है, जैसे यहां देख सकते हैं depend on size and shape of formwork, इसके हिसाब से जो कोफिशिएंट कॉलम में लिया जाएगा वो 1.5 लिया जाएगा। और जो आर है, ये आर आपकी रेट ऑफ पोरिंग है, मीन्स आप कितनी हाइट तक पोर कर रहे हैं पर आवर में। और सेकंड जो चीज है, ये जो एच है, ये एच आपकी टोटल कॉलम की लिफ्ट है। लिफ्ट मीन्स जैसे इस कॉलम में देखिए 2400 की प्लाई लगी है, कहीं आप 3 मीटर भी लगा सकते हैं। और नॉर्मल क्या होता है कि 3 मीटर की प्लाई में आपके सारे कॉलम मैक्सिमम लिफ्ट किए जाते हैं, क्योंकि 3 मीटर की हाइट में ज़्यादातर बिल्डिंग्स भी कंट्रोल हो जाती हैं, क्योंकि उसके ऊपर बीम स्टार्ट हो जाता है और स्लैब का पोर्शन स्टार्ट हो जाता है, इसलिए 3 मीटर यहाँ कंसीडर कर रहा हूँ। अब देखिए इसके कोफिशिएंट्स क्या लेने हैं। C1 का आपको पता है, डी क्या हो गई, डी जो कंक्रीट की डेंसिटी है 2500 ली जाती है। क्यों ली जाती है, ये आरसीसी का है, ये आप लोग को सबको पता है जितने भी इंजीनियर्स हैं, तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। C2 coefficient क्या है कि यदि आपको ये एडमिक्सचर मिलाते हैं या फिर सीमेंट का जो टाइप होता है उसके हिसाब से C2 की वैल्यू चेंज होती है। जैसे ये देखिए, ये सारी C2 की वैल्यू दे रखी है। अब ये C2 निकल गया, H आपको पता है, C1 पता है, R पता है, और K की वैल्यू जो है, K temperature coefficient होता है। जो K की वैल्यू देखिए फॉर्मूला क्या लिखा हुआ है, ये भी CIRIA का रिपोर्ट है दोस्तों, 36 अपॉन टी प्लस सिक्स का होल स्क्वायर। अब इसकी वैल्यू जब आप निकालेंगे तो 0.77 आती है। क्यों आती है कि जो टेम्परेचर होता है ये लगभग 25 डिग्री कंक्रीट के लिए कंसीडर किया जाता है। अब आपके मन में सवाल आएगा कि ये C2 की वैल्यू कैसे चेंज होती है। देखिए OPC ordinary Portland cement हो गई, RHPC हो गई, रैपिड हार्डनिंग पोर्टलैंड सीमेंट हो गई, उसको विदाउट एडमिक्सचर यूज करना है या फिर एडमिक्सचर के साथ यूज करना है, उनके साथ ये वैल्यू चेंज होती रहती है। विदाउट एडमिक्सचर आप ये नॉर्मली आप जो नए हैं वो जरूर ध्यान दें, C2 की वैल्यू है यदि आप विदाउट एडमिक्सचर मिला रहे हैं या फिर कोई रिटार्डर आपने नहीं मिलाया है तो आपको वैल्यू 0.3 कैलकुलेट करनी है। अदरवाइज मैक्सिमम चांसेस हैं कि 0.45 आप ये वैल्यू कैलकुलेट करके चलें तो आपका हर एक डिजाइन कंफर्ट हो जाएगा टोटल इंडिया में आप कहीं भी जाएंगे तो। अब एक्सेप्शनल जो केस होते हैं कि blend containing more than 70% GGFS, GG क्या होता है दोस्तों, ग्रेनुलर जो आपका ब्लास्ट फर्नेस का जो मिलाया जाता है सीमेंट में, यदि उसका परसेंटेज 70% से ज़्यादा है तो ये वैल्यू 0.6 कंसीडर की जाती है। और ये सारा जो CIRI के रिपोर्ट है उसमें आपको ये सारी चीज़ें दे रखी हैं, आप इसको गूगल भी कर सकते हैं या फिर मैंने ऑलरेडी डिस्क्राइब करके पिछले प्लेलिस्ट में बताया हुआ है। अब देखिए यहाँ पे अपना केस क्या है जो मैं डिजाइन कर रहा हूं या फिर जब आप करेंगे तो C1 की वैल्यू देखिए कितनी 1.5 कैलकुलेट की गई है, जैसा कि अभी ऊपर बताया था। C2 जो है OPC with retarder, इसकी भी वैल्यू 0.25 कैलकुलेट की है। डेंसिटी आपको पता है कंक्रीट की कितनी होती है, 2.5 टन पर एमक्यू होती है। फिर जो हाइट है, मीन्स एक जो लिफ्ट आप हाइट ले रहे हैं शटरिंग की, वो मैंने यहाँ तीन मीटर कैलकुलेट की है दोस्तों। और स्मॉल हाइट जो है, स्मॉल हाइट मीन्स जो आपकी पोरिंग हाइट होगी वो तीन मीटर। मैं ये मान के चल रहा हूँ कि तीन मीटर एक ही बार में कॉलम फील किया जाएगा तो कितना प्रेशर आएगा। अब बात आती है कि टेम्परेचर जो लिया जा रहा है वो 25 डिग्री सेल्सियस है। अब यहाँ जो आर की वैल्यू है, मीन्स जो रेट ऑफ पोरिंग जो मैं आपको बता रहा था 0.5 मीटर पर आवर, मीन्स यदि कॉलम आपका तीन मीटर का है तो आप 0.5 के हिसाब से छः बार में कॉलम को फील करेंगे और छः बार में मीन्स छः घंटा। लेकिन साइट पे हमारे पास इतना टाइम नहीं होता, इसलिए ये डिजाइन कैलकुलेशंस में तीन मीटर आप कंसीडर करके चलें तो ज़्यादा बेटर है। और जो आर की वैल्यू है वो 0.5 या फिर आप चेंज भी कर सकते हैं, 0.6 रख सकते हैं, 0.8 रख सकते हैं, जैसा आपने साइट पे प्लान किया है। अब ये सारी वैल्यू को देखा जाए, टेम्परेचर कोएफिशिएंट भी देखिए, के की जो वैल्यू है ये 0.77 दे रखी है, जैसा कि अभी निकाला हुआ था। तो आपका जो लोड है ये पर मीटर मीन्स एक मीटर बाई एक मीटर की प्लाई पे कितना लोड आ रहा है, 3.86 टन पर मीटर स्क्वायर आता है दोस्तों। यदि आप ये सारा कैलकुलेट करेंगे, ये ऑलरेडी एक्सेल में कैलकुलेटेड है, इसलिए ज़्यादा कैलकुलेशन यहाँ पे की नहीं गई है और ऑटोमेटेड वो कैलकुलेट हो गया है। अब एक कंफ्यूजन होगी कि ये दोनों फार्मूले थे, मैंने ये फार्मूला ही यूज क्यों किया। अब यूज क्यों करने की वैल्यू है कि जैसे देखिए सी वन की वैल्यू कितनी थी, सी वन की वैल्यू हमने 1.5 कंसीडर की है और जो आर की वैल्यू है ये 0.5 कैलकुलेट की गई है। अब 0.5 का अंडर रूट निकाल के यदि आप 1.5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो जो कॉलम की हाइट है, मीन्स जो कैपिटल आपने तीन मीटर कंसीडर किया था वो तीन मीटर से ये वैल्यू कम आएगी और कम आने की वजह से ही ये वाला फॉर्मूला यूज किया गया है। अब यदि C one under root R की वैल्यू एच से ज़्यादा होती, मीन्स एच छोटा हो जाता, तब ये फॉर्मूला आप यूज करते डी इंटू एच, जो कि सीधे आप रो जी एच हाइड्रोलिक्स में पढ़ते थे जब डैम पे प्रेशर निकालते थे या किसी भी चीज़ पे, ये इसी चीज़ से ये फॉर्मूला बना हुआ है। रो जी को डेंसिटी कंसीडर कर लिया गया और जो एच है वो आपकी हाइट हो गई है। तो यहाँ पे जो अपना केस है दोस्तों, अपने केस में ये वाला फॉर्मूला यूज करना है। अब सीमेंट भी बहुत तरीके के हैं, वो सीमेंट का ऑलरेडी मैं पिछले प्लेलिस्ट में भी डिस्क्राइब कर चुका हूँ। ये जैसे देखिए सारी चीज़ें यहाँ पे दे रखी हैं कि वहाँ कौन सा वैल्यू है, किस मार्क को मीन्स कौन सा लेटर क्या डिनोट करता है, और ये सीमेंट सारी चीज़ें आपकी यहाँ पे दे रखी हैं। आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं या फिर पॉज करके नोट भी कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में केवल लोड निकालना मैंने बताया आपको कि लोड कैसे कैलकुलेट होती है, फॉर्मूले में सारी चीज़ें पुट की जाती हैं जो आपकी कंसिडरेशन है। अब इसके बाद जो नेक्स्ट होने वाला है ये डिजाइन ऑफ शटर होगा, मीन्स आप प्लाई पे कितना लोड आएगा, प्लाई कैसे कैलकुलेट करेंगे कि बारह एम एम की प्लाई लगानी है या फिर उससे हायर थिकनेस की प्लाई लगानी है। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, अब मुझे विदा दीजिए नेक्स्ट वीडियो के लिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो में बने रहने के लिए।